सभी को नमस्कार। आज हम BA part 3rd year Sanskrit विषय द्वितीय पेपर के अंतर्गत दिव् धातु लोट लकार का अध्ययन करेंगे। विगत कक्षाओं में हमने दिव् धातु लट लकार, दिव् धातु लिट लकार भविष्यत काल का अध्ययन कर लिया है। उसी क्रम में हम आज दिव् धातु लोट लकार का अध्ययन करेंगे। दिव् धातु लोट लकार के रूप इस प्रकार चलते हैं। प्रथम पुरुष एक वचन दिव्यतु, द्विवचन दिव्यताम, बहुवचन दिव्यंतु। मध्यम पुरुष एक वचन दिव्य, द्विवचन दिव्यतम, बहुवचन दिव्यत। उत्तम पुरुष एक वचन दिव्यानि, द्विवचन दिव्याव, बहुवचन दिव्याम। अब हम इनकी धातु की रूप सिद्धि करेंगे। सर्वप्रथम प्रथम पुरुष एक वचन दिव्यतु। तो सर्वप्रथम दिव धातु की भुवादयो धातु से धातु संज्ञा, लोट च इस सूत्र से आज्ञार्थ में लोट लकार का प्रयोग, दिवधन लोट। तदंतर तिप तफ जी इस सूत्र से प्रथम पुरुष एक वचन की विवक्षा में दिव धातु से लोट लकार के स्थान पर तिप प्रत्यय का प्रयोग। तिप प्रत्यय की प की हलंत्यम से इत संज्ञा व तस्य लोप से उसका लोप होकर ती शेष, स्थिति बनी देवधन ती। अब दिवादिभ्य शयन प्रत्यय से दिव धातु और ती प्रत्यय के बीच में शयन का आगम, शयन में से श व न की इत संज्ञा व लोप हो जाता है, यह शेष रहता है। स्थिति बनती है देवधन य धन ती। तदंतर हली च सूत्र से दिव धातु के द के ई को दीर्घ ई हो जाता है, स्थिति बनती है दिव धन य धन ती। एरु सूत्र से ती के ई को उ आदेश हो जाता है तथा वर्णों को आपस में मिलाने पर स्थिति बनती है दिव्यतु। इसी प्रकार मध्यम पुरुष प्रथम पुरुष द्विवचन में स्थिति बनती है दिव्यताम। तो सर्वप्रथम वही भुवादयो धातु से दिव की धातु संज्ञा, लोट च इस सूत्र से दिव धातु को आज्ञार्थक में लोट लकार का प्रयोग, तिप तफ जी इस सूत्र से लोट लकार के स्थान पर प्रथम पुरुष द्विवचन की विवक्षा में तस प्रत्यय, देवादिभ्य शयन से प्रत्यय और धातु के बीच में शयन का आगम, श व न का लोप, यह शेष, स्थिति बनी देवधन य धन तस। तदंतर हली च सूत्र से देव धातु के दी को दीर्घ दी होकर स्थिति बनती है देवधन य धन तस। अब तस थस थ मिपाम ताम तम ताम, इस सूत्र से तस के स्थान पर ताम आदेश होकर वर्णों को आपस में मिलाने पर रूप बनता है दिव्यताम।
प्रथम पुरुष बहुवचन में रूप बनता है दिव्यंतु। तो यहाँ भी सर्वप्रथम भुवादयो धातु से दिव की धातु संज्ञा, लोट च सूत्र से लोट लकार का प्रयोग, तिप तफ झी इस सूत्र से प्रथम पुरुष बहुवचन की विवक्षा में लोट लकार के स्थान पर झी प्रत्यय का प्रयोग, दिवादिभ्य शयन से प्रत्यय और धातु के बीच में शयन का आगम, श व न का लोप, य शेष, स्थिति बनी दिवधन यधन झी। अब झो अंत सूत्र से झी को अंत्य आदेश, हलि च सूत्र से देव को दीर्घ दी, स्थिति बनती है देवधन यधन अंति। अतो गुणे सूत्र से य के अ और अंति के अ को एक रूप अ करने पर स्थिति बनती है देवधन यंती। अब एर सूत्र से अंति के ती को उ होकर और वर्णों को आपस में मिलाने पर रूप बनेगा दिव्यंतु। इसी प्रकार मध्यम पुरुष एक वचन में रूप बनता है दिव्य। तो यहाँ भी सर्वप्रथम भुवादयो धातु से दिव की धातु संज्ञा, लोट च सूत्र से लोट लकार का प्रयोग दिव धातु के साथ, तिप तफ जी इस सूत्र से मध्यम पुरुष एक वचन की विवक्षा में सिप प्रत्यय का प्रयोग, सिप प्रत्यय के प की इत संज्ञा व लोप सी शेष, स्थिति बनी देवधन सी। अब देवादि भय शयन सूत्र से देव धातु और सी प्रत्यय के बीच में शयन का आगम, शयन में से श व न की इत संज्ञा व लोप यह शेष, स्थिति बनती है देवधन यधन सी। अब हली च सूत्र से देव धातु के द के ई को दीर्घ ई होकर स्थिति बनेगी देवधन यधन सी। तदंतर सेहिर पिच सूत्र से सी को ही आदेश हो जाता है, प्रत्यय के सी को ही आदेश हो, हो जाता है, स्थिति बनती है देवधन यधन ही। अब अतो है सूत्र से ह का भी लोप हो जाता है तो स्थिति बनती है दिवधन य। अब वर्णों को आपस में मिलाएंगे तो स्थिति बनेगी, रूप बनेगा दिव्य है। इसी प्रकार मध्यम पुरुष द्विवचन में रूप बनता है दिव्यतम। तो यहाँ भी सर्वप्रथम भूआदयो धातु से दिव की धातु संज्ञा, लोट च सूत्र से दिव धातु को साथ आज्ञार्थक में लोट लकार का प्रयोग, तिप तफ जी सूत्र से मध्यम पुरुष द्विवचन की विवक्षा में लोट लकार के स्थान पर थस प्रत्यय का प्रयोग, दिवादिभ्य शयन से थस प्रत्यय और दिव धातु के बीच शयन का आगम, श व न का लोप होने पर यह शेष रहता है, स्थिति बनती है देवधन यधन थस। अब हली च सूत्र से दीर्घ द के द को दीर्घ ई करने पर स्थिति बनेगी दिव धन य धन थस। अब तस थस थ मिपाम ताम तम ताम सूत्र से थस को मध्यम पुरुष द्विवचन में तम आदेश करने पर और वर्णों को आपस में मिलाने पर रूप बनेगा दिव्यतम। इसी प्रकार मध्यम पुरुष बहुवचन में स्थिति बनती है दिव्यतः। तो यहाँ भी सर्वप्रथम भुवादयो धातु से दिव की धातु संज्ञा, लोट च सूत्र से आज्ञार्थक में दिव धातु के साथ लोट लकार का प्रयोग, तिप तफ जी सूत्र से लोट लकार के स्थान पर मध्यम पुरुष बहुवचन की विवक्षा में थ प्रत्यय, दिवादिभ्य शयन से धातु और प्रत्यय के बीच में शयन विकिरण का आगम, शयन में से श व न की इत संज्ञा व लोप, यह शेष स्थिति बनती है देवधन यह धन थ। अब हली च सूत्र से देव को दीर्घ दी करके और तस थस थ मिपाम ताम तम ताम सूत्र से थ के स्थान पर मध्यम पुरुष बहुवचन की विवक्षा में त करने पर और वर्णों को आपस में मिलाने पर रूप बनता है दिव्यता। इसी प्रकार उत्तम पुरुष एक वचन में रूप बनता है दिव्यानी। तो यहाँ पर भी सर्वप्रथम भुवादयो धातु से दिव की धातु संज्ञा, लोट च सूत्र से दिव धातु के साथ लोट लकार का प्रयोग आज्ञार्थक में, तिप तफ जी सूत्र से उत्तम पुरुष एक वचन की विवक्षा में लोट लकार के स्थान पर मिप प्रत्यय का प्रयोग, मिप प्रत्यय में से प की इत संज्ञा व लोप, मी शेष, दिवादिभ्य शयन से प्रत्यय और धातु के बीच शयन का आगम, श व न की इत संज्ञा व लोप, यह शेष स्थिति बनी देवधन यह धन मी। हली च सूत्र से देव के दी को दी के ई को दीर्घ ई करने पर तथा आड़ू मत से पिच सूत्र से य के बाद में आठ का आगम करने पर आठ में से भी ट की इस संज्ञा व लोप हो जाता है, आ शेष रहता है। अकह सवर्ण दीर्घ से य के आ को दीर्घ करने पर स्थिति बनती है दिव्यामी। अमेर सूत्र से मी को भी नी आदेश करने पर तथा वर्णों को आपस में मिलाने पर रूप बनेगा दिव्यानी। इसी प्रकार उत्तम पुरुष देवचन में रूप बनता है दिव्यावह दिव्यावह। इसके लिए भी सर्वप्रथम भुवादयो धातु से दिव की धातु संज्ञा, लोट च सूत्र से आज्ञार्थक में लोट लकार का प्रयोग, तिप तफ जी सूत्र से उत्तम पुरुष द्विवचन की विवक्षा में वस प्रत्यय का आगम, दिवादिभ्य शन से शन धातु और प्रत्यय के बीच में शन का आगम, श व न की इत संज्ञा व लोप यह शेष स्थिति बनी दिवधन यह धन वस। अब हली च सूत्र से दिव धातु को दी को दीर्घ ई करने पर और आड़ू से पिच सूत्र से आठ का आगम करने पर तथा अकस्वर्ण दीर्घ से य के अ और आ को दीर्घ आ करने पर स्थिति बनेगी देवधन या धन वस। नित्यम गीता सूत्र से वस प्रत्यय के स का भी लोप करने पर तथा वर्णों को आपस में मिलाने पर रूप बनेगा दिव्यावह। इसी प्रकार उत्तम पुरुष बहुवचन में रूप बनता है दिव्यामय। तो यहाँ भी सर्वप्रथम भूयाद भूआदयो धातु से दिव की धातु संज्ञा, लोट च सूत्र से दिव धातु को आज्ञार्थक में लोट लकार का प्रयोग, तिप तफ जी सूत्र से उत्तम पुरुष बहुवचन की विवक्षा में मस प्रत्यय का आगम, दिवादि शयन से प्रत्यय और धातु के बीच में शयन का आगम, श व न की इत संज्ञा व लोप यह शेष। स्थिति बनी देवधन यह धन मस। अब हली च सूत्र से देव धातु के ई के दीर्घ ई करने पर तथा आड़ू मत से पिच सूत्र से य के बाद आठ का आगम करने पर। आठ में से ट की इत संज्ञा व लोप हो जाता है, आ शेष रहता है। तदंतर अकाशा वर्ण दीर्घ से य और आ को दीर्घ करने पर आ या हो जाता है। तो स्थिति बनती है दिव्याधमस। अब नित्यम गीता सूत्र से मस के बीच का लोप करने पर और वर्णों को आपस में मिलाने पर रूप बनेगा दिव्यामय। इस प्रकार देव धातु लोट लकार के रूप सिद्धि करने में निम्न सूत्रों की सहायता से हम कर सकते हैं। आज के लिए इतना ही। अग्रिम कक्षा में हम देव धातु के एक और रूप का अध्ययन करेंगे। तब तक के लिए सुवास्थ्य पंथान संतु। धन्यवाद।